जब Raqesh Bapat ने Tejaswi प्रकाश को लगाई फटकार तो Tejaswi प्रकाश की मॉम हुई राकेश की इन हरकतों से नाराज। आखिरकार क्या है पूरी खबर, आइए मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में कि ग्रैंड फिनाले वाले दिन क्या कुछ हुआ है, चलिए जानते हैं। अ, साथ ही साथ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर ले, स्निगी स्निग्धा के नाम से मौजूद हूँ मैं। अब आपको बता दूं कि बेसिकली देखा गया है कि bigg boss 15 के ग्रैंड फिनाले वाले दिन काफ़ी कुछ हुआ है, हंगामा। वैसे तो खुशी-खुशी का माहौल था, लेकिन अचानक से यूं, अ, थोड़ा सा कहीं ना कहीं आपको बता दूं कि वेल बीच में Raqesh Bapat ने जब Tejaswi प्रकाश को फटकार लगाई शमिता को आंटी कहने वाली बात को लेकर, तो वहाँ पर जो माहौल है वो थोड़ा सा बिगड़ गया। Because already trophy जीतने वाली दिन है, ग्रैंड फिनाले का मौका है, सभी परिवार वाले मौजूद हैं, ऑलरेडी खुशी-खुशी आए हैं, वो सब कुछ हैप्पीली करना चाहते थे, लेकिन ये मामला ऐसा था जो राकेश अपने दिल में नहीं रख पाए। राकेश के अंदर जो इमोशंस थे वो उन्होंने निकाल दिया, Tejaswi प्रकाश को फटकार लगा दी। अब ऐसे में जब Tejaswi प्रकाश को फटकार लगाई राकेश ने, तो Tejaswi प्रकाश की मॉम को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और इस बात का खुलासा खुद Tejaswi के भाई प्रतीक ने किया है सोशल मीडिया के माध्यम से। ऐसे में आपको बता दूं कि उनका मानना है कि वेल मॉम थोड़ी अपसेट हो गई थी जब ऐसा कुछ हुआ था उनके सामने। जाहिर सी बात है, जब ग्रैंड फिनाले वाला दिन होता है तो हम सारे पुराने गिले शिकवे को भूल कर आगे सोचते हैं कि आखिरकार ट्रॉफी किसे मिलेगी, खुशी-खुशी का माहौल है। लेकिन यूं अचानक जब पुरानी बातें एक बार फिर आ जाए तो जाहिर सी बात है सबके मूड ऑफ हो जाएंगे। तो ऐसे में जब Raqesh Bapat ने Tejaswi प्रकाश को उस बात के लिए फटकार लगाई जिसमें Tejaswi की वाकई गलती भी थी, तो इस बात पर Tejaswi की मॉम भी थोड़ी अपसेट हो गई, वो थोड़ी सी खामोश सी बैठ गई, अपसेट हो गई। तो Tejaswi की मॉम की एक्टिविटीज़ को देखकर साफ जाहिर हो रहा था कि Tejaswi की मॉम भी अंदर से काफ़ी नाराज़ हैं, उन्हें भी काफ़ी बुरा फील हो रहा है। तो हालांकि प्रतीक ने भी इस बात का खुलासा किया है और आगे देखना दिलचस्प होगा ग्रैंड फिनाले वाले दिन आखिरकार एग्जैक्ट कैसे सीन क्रिएट हुए थे, वहाँ पे क्या कुछ हुआ था, सब कुछ आपको एपिसोड में देखकर ही पता लगेगा ग्रैंड फिनाले पर। तो आप सभी कितने ज़्यादा सुपर एक्साइटेड हैं, आप ये बताएं कि ग्रैंड फिनाले वाले दिन Raqesh Bapat का यूं Tejaswi प्रकाश को फटकार लगाना सही था या गलत? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें चैनल के साथ।